इस्राइल और हमास के बीच चल रहे युद्ध में फिलहाल शान्ती के कोई असार नजर नहीं आ रहे हैं दोनों देशों के बीच चल रहा ये युद्ध हर दिन एक नया मोड ले रहा है अब हमास के आतंक को पूरी तरह से खत्म करने के लिए इस्राइल की सेना के साथ इस्राइली नागरिक भी मैदाने जंग में उतराए हैं इसी दिशा में देश में बुलेट प्रूफ जैकेट्स और सुरक्षात्मग गियर्स की मांग भी तेजी से बढ़ गई है बुलेट प्रूफ जैकेट्स और सुरक्षात्मग गियर्स निर्माता कमपनियां देश की रक्षा कर रहे नागरिकों को इतनी अधिक मात्रा में बुलेट प्रूफ जैकेट्स और सुरक्षात्मग गियर्स की मांग को पूरा करने में असमर्थ हो रही है and right now, because it's the IDF Reserve, they don't have enough equipment, but slowly, slowly the equipment is getting to all the units. Not only the Army Reserve needs equipment, which is part of it is bulletproof vests or helmets, but also civilian infrastructure that are protecting the towns. So the demand is very, very high. There's manufacturers, there's many manufacturers in Israel that are manufacturing, but the demand is just too high right now. It's basically, you know, a very, very large part of the population that is working 24-7 towards the war effort. देश में बनी मौजूदा इस्तिती को देखते हुए, इस्राइल में हर व्यक्ति अपने पूरे परिवार के लिए अपने साथ bulletproof jackets रख रहा है. निर्माता कम्पनियों के लिए पहली प्रात्मिक्ता युद्ध के लिए जा रहे हैं सैनिकों को सुरक्षात्मा गेर्स उपलब्द कराना है.